हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल knowledge FataFat में। मेरा नाम है विशाल प्रजापति। तो फ्रेंड्स, आज है 24 मई, हम लोग बात करने वाले हैं ए के टी यू और सेमेस्टर रिजल्ट के बारे में, साथ ही ए के टी यू के छात्रों के प्रमोशन के बारे में। जी हाँ गाइस, कई दिनों से बहुत सारे छात्र के यार डेली कमेंट आते हैं, इंस्टाग्राम पर मैसेज आते हैं कि सर ए के टी यू के प्रमोशन के बारे में अगर कुछ आपको जानकारी हो तो बताइए, ए के टी यू का प्रमोशन होगा कि नहीं होगा, अगर होगा तो कब तक होगा और हमारा odd semester का रिजल्ट कब तक डिक्लेयर किया जाएगा, इतनी देरी क्यों हो रही है। तो इस वीडियो में हम कंप्लीट डिटेल में गाइस बात करने वाले हैं कि ए के टी यू के छात्र प्रमोट होंगे तो कब तक हो जाएंगे प्रमोट, और साथ ही जो आपका odd semester का रिजल्ट है वो कब तक डिक्लेयर कर दिया जाएगा, सबसे पहले किसका आएगा उसके बाद किसका आएगा, पूरा हम लोग बारीकी से डिटेल में इस वीडियो में जानेंगे। तो उससे पहले गाइस अगर आप लोग चैनल पर नए हो अभी तक यार चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन को प्रेस कर लो, क्योंकि आपका भाई इसी तरह की लेटेस्ट अपडेट यूपी स्कॉलरशिप हो या ए के टी यू हो, लेटेस्ट अपडेट आपको FataFat से देता रहता है हमेशा। तो चलिए पहले हम लोग जानेंगे कि ए के टी यू के, ए के टी यू के छात्र भी होंगे प्रमोट, जान लो कब तक होगा प्रमोशन। जी हाँ गाइस, पहले इसके बारे में हम लोग जान लेते हैं, क्योंकि बहुत सारे छात्रों के यही कमेंट आते हैं। पहला यही फंडा उनका एक सर प्रमोशन पर बताइए, उसके बाद रिजल्ट वाला मैटर बताइए। तो चलिए प्रमोशन को हम बात करें कि गाइस देखिए ए के टी यू के छात्र होंगे प्रमोट, ये तो चांस है पूरा प्रमोट होने का। मैंने आपको बताया भी है कि सेवेंटी टू एट्टी परसेंट मान सकते हो प्रमोशन का चांस हो गया है। जो तीन कुलपतियों की समिति बनाई गई थी, तीन यूनिवर्सिटी की, सबको पता था, उन्होंने फैसला लेके सब कुछ अपना निर्णय उर्णय दे दिया है कि हाँ भाई फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर के छात्रों को प्रमोट कर दिया जाएगा, फाइनल ईयर वालों को पेपर देना होगा। साथ ही जिनका तीन वर्षीय कोर्स है, जैसे बी ए बी एस सी हुआ, उसमें सेकेंड ईयर के अगर छात्र प्रमोट होते हैं, गवर्नमेंट उस पर मुहर लगाती है, अगर प्रमोट होते हैं तो उनके ऊपर एक ये भी प्रस्ताव रखा गया गवर्नमेंट के सामने कि उनको थर्ड ईयर के साथ अपनी सेकेंड ईयर की भी परीक्षा देनी पड़ेगी। लेकिन ऐसा सेमेस्टर वाइज वालों के लिए नहीं है, जो सेमेस्टर वाइज जिनका कोर्स चलता है, जैसे ए के टी यू के छात्र हुए, बी टेक के हुए, एम बी ए के हुए, बी जैसे ए के टी यू में जो भी छात्र पढ़ते हैं आपको पता होगा सेमेस्टर वाइज चलता है। तो हम लोगों के साथ ऐसा नहीं होगा, ऐसा वार्षिक लोगों के साथ होगा। तो अभी देखो फाइनल रिपोर्ट आने में मैक्सिमम मेरे हिसाब से दस पंद्रह दिन, पंद्रह दिन लग जाएंगे, क्योंकि गवर्नमेंट भी चाहती है कि आप लोग पढ़ो। अभी अभी अगर बोल देगी प्रमोट हो गए तो आप लोग कापी किताब सब एक साइड रख के मस्ती करने में लग जाओगे, इसलिए गवर्नमेंट भी बोल रही है अभी पढ़ो आप लोग, और डिसीजन देगी, ये तो फिक्स है डिसीजन दे देगी कि प्रमोट हो जाओगे, लेकिन थोड़ा देरी करेगी। आज की जो न्यूज़ आई है उसके अकॉर्डिंग मैं बताता हूँ कि आपका प्रमोशन कब तक होगा, क्योंकि सबको पता है प्रमोट हो जाएंगे, अच्छा सर ठीक है, लेकिन कब तक हो जाएंगे। तो चलिए इसको मैं बता देता हूँ कब तक हो जाओगे। जो आज न्यूज़ आई पहले उसको मैं दिखा देता हूँ। तो गाइज आप लोग ये स्क्रीन पर ये वाली न्यूज़ देख रहे हो, ये मैंने सुबह वाली वीडियो में I think आप लोगों को बताया भी है प्रमोशन को लेकर। लेकिन इसमें एक इंपॉर्टेंट चीज़ आप लोगों ने नोटिस की होगी, ए के टी यू के छात्र भी जो पूछ रहे हैं, तो ए के टी यू के लिए भी ये है, मैं दिखा दूं कि आप लोगों का प्रमोशन कब तक हो जाएगा। जो आप लोग पूछ रहे हो ए के टी यू के सभी छात्र, चाहे जिस भी यूनिवर्सिटी के आप लोग हो, तो कब तक हो जाएगा। तो यहाँ पर देखो जो सुबह न्यूज़ आई थी प्रमोशन को लेकर, इसमें क्या कहा गया था कि आसान नहीं प्रमोशन की राह, और इसमें नीचे ये भी कहा गया है, आप पढ़ सकते हो, अभी कई विश्वविद्यालय के नहीं आए हैं सेमेस्टर परिणाम। तो देखो यहाँ पर ए के टी यू छात्रों के लिए कुछ यहाँ पर महत्वपूर्ण सूचना है ये वाला, मैं पढ़ के आपको बता देता हूँ डिटेल में। देखो, लखनऊ विश्वविद्यालय में यूजी के काफ़ी परिणाम आ गए हैं ना। यहाँ पर लखनऊ विश्वविद्यालय जो एलयू है वहाँ पर अंडर ग्रेजुएशन काफ़ी परिणाम रिजल्ट आ चुके हैं, लेकिन पीजी कोर्स के नहीं आए हैं। साथ ही यहाँ पर technical university doctor APJ Abdul Kalam technical university AKTU में इस हफ्ते परिणाम आने शुरू होंगे। जी हाँ गाइस, यहाँ पर ऊपर आप लोग नोटिस कर रहे होंगे, यहाँ पर लिखा गया है कि विश्वविद्यालय के परिणाम न आने के कारण प्रमोशन की राह आसान नहीं दिखाई दे रही है कि उनको किस बेसिस पर प्रमोट किया जाएगा। अगर आप लोगों को प्रमोट किया जाएगा तो किस बेसिस पर किया जाएगा ए के टी यू छात्रों को या बी टी यू पी के हो, जिस भी यूनिवर्सिटी के, क्योंकि आप लोगों का अभी तो odd semester का रिजल्ट आया नहीं है। तो यहाँ पर साफ ये बोला गया है कि जब तक देखो गाइज आप लोगों का odd semester का रिजल्ट नहीं आ जाता उससे पहले गवर्नमेंट इस पर मुहर नहीं लगाएगी प्रमोशन को लेकर, क्योंकि यहाँ पर देखो ए के टी यू ने भी बोल दिया है कि ए पी जे अब्दुल कलाम के परिणाम इस हफ्ते के लास्ट तक आना शुरू होंगे। मीन्स तीस इकतीस मई तक आपके फाइनल ईयर वालों का रिजल्ट आएगा और फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर का आते आते 10 से 12 जून लग जाएगा। तो जब रिजल्ट आपका डिक्लेयर कर दिया जाएगा तब आपको odd semester के रिजल्ट के बेसिस पर ही प्रमोट किया जाएगा, सबको पता होगा। तो जब आपका गाइज रिजल्ट नहीं डिक्लेयर हुआ है तो आपको प्रमोट ऐसे तो किया नहीं जाएगा। तो अभी ये आप लोग मान लो, अपने हिसाब से खुद ही समझ लो इस न्यूज़ के अकॉर्डिंग कि जब तक आपका रिजल्ट नहीं डिक्लेयर होता उससे पहले गवर्नमेंट उस पर मुहर नहीं लगाने वाली है। तब तक आप लोगों को वेट करना है। आप लोग जो पढ़ रहे हो अपनी पढ़ाई पढ़ते रहो, पढ़ोगे तो अपने काम के लिए पढ़ोगे। अब प्रमोट होंगे वो तो मैं न्यूज़ के थ्रू आपको वीडियो के थ्रू बता ही दूंगा सबसे पहले, उसमें टेंशन लेने की बात नहीं है। तो देखो गाइस, जब आपका रिजल्ट आ जाएगा, डिक्लेयर हो जाएगा सब कुछ, उसके बाद गवर्नमेंट फैसला लेगी कि हाँ ऐसे ऐसे बच्चों को प्रमोट करना है और सेमेस्टर के रिजल्ट के आधार पर, इंटरनल मार्क्स के आधार पर, इस आधार पर प्रमोट करना है। समझ गए आप लोग। तो चलिए अब हम बात कर लेते हैं कि आपका odd semester का रिजल्ट कब तक आएगा। तो गाइज odd semester के रिजल्ट की हम लोग बात करने वाले हैं। तो यहाँ पर देखिए और इतने तारीख तक आ रहा है सभी छात्रों का odd semester का रिजल्ट। अब आपको ये भी पता होगा, मैंने कल शायद हाँ कल सुबह में वीडियो एक डाली थी, उसमें मैंने आपको क्या बताया था कि ए के टी यू की तरफ से जो न्यूज़ आई थी लखनऊ से माई सिटी में, माई सी माई सिटी रिपोर्टर की तरफ से ए के टी यू की न्यूज़ प्रकाशित होती है। बहुत सारे लोगों को पता भी होगा, नहीं पता होगा। अगर नहीं पता है आप लोग तो अमर उजाला न्यूज़पेपर में लखनऊ सेलेक्ट करके अपना सिटी लखनऊ सेलेक्ट करके माई सिटी में आप लोग जाओगे, वहाँ पर ए के टी यू की जो भी latest news रहती है, कोई भी अपडेट आई रहती है, वहीं आपकी प्रकाशित की जाती है, वहीं से सब लोग उठाते हैं न्यूज़ को। तो वहाँ पर क्या लिखा गया था कि आपका वहाँ पर साफ साफ कहा गया था कि आपका ढाई, ढाई से तीन लाख कापियाँ आपकी अभी चेक होना बाकी हैं। वहाँ पर उन्होंने साफ साफ कहा था ढाई से तीन लाख कापियाँ बाकी है, लेकिन जो आपका स्कैनिंग का प्रोसेस होता है, स्कैनिंग का, वो लगभग लगभग उसमें कामों में तेज़ी हो गई है। और कोरोना के कारण जो आपका काम रुका था उस काम तो रुका ही था, लेकिन आपकी कापियाँ जो टीचर चेक कर रहे थे, आपकी कॉपियाँ जो चेक कर रहे थे, उनको उनके घर पर कापियाँ भेज दी गई है। मीन्स उनको आपकी कापियाँ घर पर भेज दी गई हैं, तो टीचर अपने घर पर रहकर ही आप, आपकी कॉपी को चेक कर रहे हैं। तो अब जल्दी कम से कम इवैल्यूएशन प्रोसेस में आप लोगों का आठ से हाँ आठ से दस दिन लग जाएँगे, तब जाके आ जाएँगे। तो आपका फाइनल ईयर वालों की पहले कापी चेक हुई है, आपको पता होगा रिजल्ट पहले एग्ज़ाम भी फाइनल ईयर वालों ने दिया था, तो ये भी आप समझ लीजिए कि फाइनल ईयर वालों की पहले कापी चेक होके पूरा इवैल्यूएट होके आएगी। उसके बाद फाइनल ईयर वालों का रिजल्ट डिक्लेयर कर दिया जाएगा। फिर जो भी कापियाँ बची रहेंगी आठ पाँच पाँच से सात जून के तक आपकी इवैल्यूएट हो जाएंगी, सब कुछ चेक हो जाएंगी। उसके बाद आप लोगों का रिजल्ट डिक्लेयर कर दिया जाएगा। तो गाइस थोड़ा पेशेंस बनाओ यार, इतना आप लोग एक्साइटेड हो सर कब तक रिजल्ट आएगा प्रमोशन को लेकर, मैं समझ सकता हूँ। इसीलिए कोई भी छोटी बड़ी मुझे अपडेट मिलती है मैं आप लोगों को वीडियो के थ्रू बता भी देता हूँ कि हाँ गाइज ये अपडेट आई है, ये अपडेट आई है। तो रिजल्ट के लिए आप लोग ज़्यादा चिंतित मत होइए, जब भी रिजल्ट आएगा मैं आपको वीडियो थ्रू बता दूंगा। तो अगर वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी हो, वीडियो नॉलेजेबल लगी हो, तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, क्योंकि यार वीडियो थोड़ी लेंदी हो गई होगी, मैं समझ रहा हूँ सात आठ मिनट से मैं कब से बस बोलते जा रहा हूँ, लेकिन आप लोगों के जो डाउट थे उनको क्लियर करने के लिए थोड़ी वीडियो लंबी हो गई, उसके लिए सॉरी, लेकिन आप लोगों का डाउट करना भी क्लियर था, डाउट सही करना क्लियर था। तो चलिए मिलते हैं किसी और एक नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए आप लोग अपना ख्याल रखिए, घर पर रहिए, सुरक्षित रहिए और अपने नेक्स्ट सेमेस्टर की जो आपका इवन सेमेस्टर चल रहा है इसकी पढ़ाई करते रहिए। और जब भी एडमिशन होगा, नया सेशन चलेगा, उसके बारे में हम लोग बात करते रहेंगे, जो भी अपडेट आती रहेगी।